मैक्स लाइफ की एक स्टडी के हिसाब से 90% अर्बन इंडियंस जो 50 प्लस हैं, वो रिग्रेट करते हैं कि उन्होंने retirement planning जल्दी नहीं शुरू की। लेकिन हमें अगर retirement planning करनी है तो NPS या फिर नेशनल पेंशन सिस्टम एक काफी पॉपुलर रिटायरमेंट स्कीम सामने आती है। ज्यादातर लोग tax benefits के चलते बिना पूरी स्कीम को समझे NPS में पैसा डाल देते हैं, लेकिन इसके कुछ एडवांटेजेस होने के साथ कुछ डिसएडवांटेजेस भी हैं। तो इस एपिसोड में हम NPS को पूरा डिकोड करने वाले हैं। नमस्कार, मैं हूं मुकुल मलिक और आप देख रहे हैं the assetyogi show. Video शुरू करने से पहले आपको बता दूं कि हमारी ऐप आने वाली है। मेरा और मेरी टीम का ऐसा मानना है कि इस ऐप से इन्वेस्टिंग काफी सिंपल हो जाएगी। ऐप के लिए आप साइन अप कर सकते हैं for discounts and early access. Link नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चलिए सबसे पहले समझते हैं कि आखिर NPS है क्या। देखिए, NPS एक पेंशन स्कीम है जिसको गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने लॉन्च किया है और इसको रेगुलेट करता है पीएफआरडीए, यानी कि pension fund regulatory and development authority. इसको इनिशियली गवर्नमेंट एम्प्लॉइज के लिए लॉन्च किया गया था एक्सेप्ट आर्म्ड फोर्सेस इन 2004, लेकिन इसको ऑल सिटीजन्स के लिए ओपन कर दिया गया 2009 में। इसके दो बेनिफिट हो जाते हैं, पहला retirement planning और दूसरा टैक्स सेविंग। तो यहां पे सवाल उठता है कि हमारा ये पैसा आखिर इन्वेस्ट कहां होता है। ये पैसा जैसे म्यूचुअल फंड्स में इन्वेस्ट होता है, कुछ स्टॉक मार्केट में और डेट में, सिमिलरली यहां पे भी स्टॉक मार्केट्स में और साथ में गवर्नमेंट एंड कॉर्पोरेट बॉन्ड्स के अंदर पैसा इन्वेस्ट होता है। लेकिन सवाल ये उठता है कि क्या ये म्यूचुअल फंड्स से बेहतर है? डेफिनेटली इसके बारे में भी हम बात करेंगे। हर सब्सक्राइबर को एक 12 डिजिट pran number असाइन किया जाता है, जिसे हम कहते हैं permanent retirement account number. NPS हमें दो टाइप के अकाउंट ऑफर करता है, पहला है Tier 1, दूसरा है Tier 2। Tier 1 का जो मेन पर्पस है वो है retirement planning और Tier 2 का मेन पर्पस है investment planning. अगर हम eligibility की बात करें तो कोई भी Indian citizen between 18 and 70 years of age वो Tier 1 के अंदर अकाउंट खोल सकता है। अगर हम Tier 2 के अकाउंट की बात करें तो वहां पे सिर्फ वही लोग अकाउंट खोल सकते हैं जिन्होंने Tier 1 अकाउंट पहले से खोला हुआ है। फिर lock-in पीरियड की अगर हम बात करें तो 3 साल का मिनिमम lock-in पीरियड होता है Tier 1 अकाउंट में, उसके बाद हम पार्शियल विड्रॉल कर सकते हैं। अदरवाइज 60 इयर्स तक हम और कोई विड्रॉल नहीं कर सकते हैं। ये प्राइमरीली एक retirement planning अकाउंट है। दूसरी तरफ Tier 2 अकाउंट में हर साल पैसा डालना जरूरी नहीं है, लेकिन जब भी हम पैसा डालते हैं तो मिनिमम हमें 250 रुपीज डालने होते हैं। फिर अगर हम अकाउंट ओपनिंग के टाइम की बात करें तो जैसे 500 रुपए हमें Tier 1 अकाउंट खोलने के लिए डालने होते हैं मिनिमम, वहीं पे 1000 रुपीज हमें मिनिमम डालने होते हैं Tier 2 अकाउंट जब हम खोलते हैं। मैक्सिमम लिमिट दोनों ही केस में कुछ भी नहीं है, लेकिन हाँ डेफिनेटली tax benefits के चलते लोग मैक्सिमम अमाउंट कितना डालना चाहते हैं NPS में वो थोड़ा सा लिमिटेड रखते हैं अपने हिसाब से। और ये tax benefits ही सबसे बड़ा रीजन होता है कि मैक्सिमम लोग NPS के अंदर इन्वेस्ट करना चाहते हैं।
तो जो एम्प्लॉय का कंट्रीब्यूशन होता है NPS के अंदर, उसके अंदर हमें दो लाख रुपए तक का टैक्स डिडक्शन क्लेम कर सकते हैं हम Tier 1 अकाउंट में। Tier 2 अकाउंट में हमें किसी भी तरीके का कोई टैक्स बेनिफिट नहीं मिलता है। इसी वजह से Tier 1 अकाउंट, क्योंकि ये इतने सारे tax benefits मिलते हैं, वो ज्यादा पॉपुलर हैं। सारे वर्किंग प्रोफेशनल्स NPS के अंदर इन्वेस्ट कर सकते हैं, चाहे वो गवर्नमेंट एम्प्लॉइज हो, कॉर्पोरेट एम्प्लॉइज हो, सेल्फ एम्प्लॉयड बिजनेसमैन और इवन एनआरआईज भी इसके अंदर इन्वेस्ट कर सकते हैं। तो ये तो अभी तक हमने NPS के टोटल फीचर्स से समझ लिए। अब सवाल उठता है कि आखिर ये जो इन्वेस्टमेंट ऑप्शंस होते हैं हमारे पास NPS में, वो कौन-कौन से होते हैं। देखिए, इसमें सबसे पहला स्टेप आ जाता है कि हमें अपना pension fund manager चुनना होता है। NPS के अंदर टोटल 8 लिस्टेड पीएफएम्स हैं, जिसमें से हमें कोई एक चुनना होगा। सेकंड स्टेप आ जाता है कि उसमें से हमें चुनना होता है Active Choice या फिर Auto Choice. यानी कि Active Choice अगर हम सेलेक्ट करते हैं तो उसमें हम हर साल कुछ ना कुछ चेंजेस भी कर सकते हैं कि हमारा पैसा कहां इन्वेस्ट होना चाहिए। Auto Choice के अंदर ऑटोमेटिकली हमारा पैसा इन्वेस्ट होता रहता है और दोनों ही चॉइसेस के अंदर हमारा जो पैसा है वो चार कैटेगरीज के अंदर इन्वेस्ट हो सकता है। पहली कैटेगरी हो गई लो रिस्क यानी कि गवर्नमेंट बॉन्ड्स, दूसरी कैटेगरी हो गई मॉडरेट रिस्क यानी कि कॉर्पोरेट बॉन्ड्स, हाई रिस्क हो गई थर्ड कैटेगरी जिसके अंदर हमारा पैसा इक्विटी यानी कि स्टॉक मार्केट में इन्वेस्ट हो सकता है। फिर चौथी कैटेगरी हो जाती है वेरी हाई रिस्क जिसके अंदर हमारा पैसा एआईएफ यानी कि ऑल्टरनेट इन्वेस्टमेंट फंड्स के अंदर पैसा इन्वेस्ट होता है, जिसके अंदर आरईआईटी जिसे हम रियल एस्टेट इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट कहते हैं उनके अंदर भी पैसा इन्वेस्ट हो सकता है। अब अगर हम Active Choice की थोड़ी सी और डिटेल की बात करें तो सब्सक्राइबर्स अपना एसेट एलोकेशन चूज कर सकते हैं between equity, corporate bonds and government securities. 50 साल की एज तक हम मैक्सिमम 75% तक अपना पैसा इक्विटी के अंदर डाल सकते हैं। उसके बाद 2.5% से ये हर साल डिक्रीज होता रहता है। तो मैक्सिमम हम 60 की एज तक जब तक पहुंचते हैं तो ये मैक्सिमम हमारा जो इक्विटी में पैसा लग सकता है वो 50% तक ही लग सकता है। और इस एलोकेशन को हम हर साल चेंज कर सकते हैं मैक्सिमम 2 बार। इसके अलावा एलोकेशन जो हमारा एआईएफ में हो सकता है यानी कि ऑल्टरनेट इन्वेस्टमेंट फंड्स में, वो मैक्सिमम 5% तक ही हो सकता है। तो ये हो गया हमारा Active Choice जिसके अंदर हम चेंजेस ला सकते हैं हर साल। दूसरा Auto Choice की अगर हम बात करें तो एसेट एलोकेशन पूरा का पूरा pension fund manager डिसाइड करता है depending on the subscribers age. तो आपने एक बार Auto Choice के अंदर अपना ऑप्शन चुन लिया, उसके हिसाब से pension fund manager अपने हिसाब से ही ऑटोमेटिकली इन्वेस्ट करता रहेगा। तो यहां पे भी हमारे पास तीन चॉइसेस मिल जाती हैं। पहला, अग्रेसिव लाइफ साइकिल फंड के अंदर हम इन्वेस्ट कर सकते हैं जो थोड़ा सा हाई रिस्क लेने वाले लोग होते हैं। तो अग्रेसिव लाइफ साइकिल फंड के अंदर 75% एलोकेशन इक्विटी के अंदर हो सकता है up to 35 years of age. उसके बाद बाय द एज ऑफ 55 ये धीरे-धीरे रिड्यूस करके अप टू 15% तक लाया जाता है।
फिर दूसरा ऑप्शन होता है Auto Choice के अंदर हमारे पास मॉडरेट लाइफ साइकिल फंड। यहाँ पे इक्विटी के अंदर एक्सपोजर हमारा और लिमिट कर दिया जाता है, up to 35 years of age maximum 50% तक ही इक्विटी के अंदर पैसा डाला जाता है और 55 की एज तक इसको रिड्यूस करके 10% तक लाया जाता है। फिर Auto Choice में तीसरा और लास्ट ऑप्शन होता है कंजर्वेटिव लाइफ साइकिल फंड, यानी कि अब जो लोग बहुत ज्यादा रिस्क नहीं लेना चाहते हैं उनके लिए यह फंड होता है। तो इसमें 25% एलोकेशन हमारा इक्विटी के अंदर रखा जाता है maximum up to 35 years of age. उसके बाद 55 की एज तक आते आते इसको रिड्यूस करके 5% तक कर दिया जाता है। सो Auto Choice के अंदर हमारा जो इक्विटी का और साथ में कॉर्पोरेट बॉन्ड्स का एक्सपोजर है वो विद एज धीरे धीरे डिक्रीज कर दिया जाता है, क्योंकि विद एज लोगों की जो रिस्क टेकिंग कैपेसिटी या फिर एबिलिटी होती है वो जनरली कम होती जाती है। जनरली ये फाइनेंशियल प्लानिंग के हिसाब से भी हम कई बार बात करते हैं कि हमें जो इक्विटी का पोर्शन है वो हमारी जब कम एज होती है तब हम रिस्क क्योंकि ज्यादा ले सकते हैं तो अपना इक्विटी का पोर्शन ज्यादा रख सकते हैं। तो ये जो फाइनेंशियल प्लानिंग है वो NPS के अंदर Auto Choice में ऑलरेडी इनकॉर्पोरेटेड है। तो अब नेक्स्ट सवाल उठता है कि ये जो हमारा टोटल पैसा है ये मैच्योरिटी पे हमें कैसे मिलता है और कितना मिलता है। तो मान लीजिए मैं 60 की एज में रिटायरमेंट ले रहा हूं, तो मेरा जो टोटल कॉर्पस है उसका 60% पैसा मुझे एज लमसम मिल जाएगा और बाकी का जो 40% पैसा है वो एनुइटी की फॉर्म में, उसमें मेरे को एक तो इंश्योरेंस मिलेगी और मंथली पैसा वो मेरे को धीरे-धीरे मिलेगा। लेकिन यहां पे ही एक बहुत बड़ा ड्रॉबैक आ जाता है। ये जो पैसा 40% है ये जो इंश्योरेंस की फॉर्म में इन्वेस्ट हो रहा है और जिसमें मेरे को मंथली या फिर एनुअल एनुइटी मिल रही है, उसमें मेरे को एक्चुअली 5 से 8% के ही रिटर्न मिल रहे हैं। दूसरी तरफ अभी तक हमने ये जो रिटायरमेंट के लिए इतना बड़ा कॉर्पस इकट्ठा किया था, ये ऑलमोस्ट हमारा पैसा जब मार्केट्स में इन्वेस्ट होता है तो 10, 11, 12% तक के ये हमें रिटर्न्स दे सकता है, स्पेशली अगर हम बात करें कि अगर हमारा मैक्सिमम पैसा इक्विटी में ही इन्वेस्ट होता है तो। लेकिन अगर हम 5, 6, 7% के रिटर्न्स की बात कर रहे हैं तो ये काफी कम रिटर्न्स हो जाते हैं। लेकिन ऑफकोर्स उसके भी अपने फायदे और नुकसान हैं। फायदा उसका ये है कि वहां पे हमें हर महीने कुछ ना कुछ पैसा मिलता रहता है, तो उस ओल्ड एज में अगर जो लोग मंथली कुछ ना कुछ पैसा चाहते हैं उनके लिए ये अच्छा ऑप्शन हो सकता है। लेकिन ये हमें समझना होगा कि यहाँ पे हमें रिटर्न्स काफी कम मिलते हैं, 6-7% के ही यहाँ पे रिटर्न्स देखने के लिए मिलते हैं। तो इस टाइप के ऑप्शन एक्चुअली हमें म्यूचुअल फंड्स के अंदर भी मिल सकते हैं। वहां पे अगर हम जाएं तो जहां पे हम शायद हो सकता है उस एज में इंश्योरेंस सीक नहीं करेंगे। तो अब मैं आपको ये एक्चुअली कैलकुलेशन करके भी दिखाता हूं जिससे हमें थोड़ा सा नंबर्स से भी समझ में आ जाए। तो ये देखिए, ये आपको NPS की ही वेबसाइट पे एक पेंशन कैलकुलेटर मिल जाता है। यहाँ पे आप सबसे पहले अपनी डेट ऑफ बर्थ डाल सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे एक हाइपोथेटिकल सिचुएशन ले ली है, 1 जनवरी 1990 मैंने एक बंदे की एज ले ली है। I would like to contribute 5000 per month. ये मान लीजिए NPS के अंदर 5000 पर मंथ कंट्रीब्यूट करता है और ये 60 की एज में अपनी रिटायरमेंट लेना चाहता है, तो 60 के ऊपर आप इससे ऊपर तक भी ले जा सकते हैं और आप इस मैक्सिमम एज को अप टू 75 ईयर्स तक भी ले जा सकते हैं। तो आप एक्चुअली NPS के अंदर 75 ईयर्स की एज तक कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। मैं अभी वापस से इसे 60 ईयर्स ही कर देता हूं। My total years of contribution is 26 years, क्योंकि यहाँ पे 34 की एज में हमने यहाँ पे इन्वेस्ट करना शुरू किया था, तो 60 माइनस 34 हमारा 26 हो गया। My expectation of return on investment is 10%। तो ये 10% मेरे हिसाब से एक फेयर रिटर्न है, क्योंकि हमारा मैक्सिमम 75% ही पैसा इक्विटी के अंदर इन्वेस्ट होता है और ऑन एन एवरेज अगर हम म्यूचुअल फंड की बात करें, जब पूरा पोर्शन हमारा इक्विटी में इन्वेस्ट होता है तो 11-12% के हम रिटर्न्स एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं कहूंगा कि 10% के हमारे फेयर रिटर्न्स हैं, इससे ज्यादा की एक्सपेक्टेशन हमें नहीं रखनी चाहिए। अब देखिए यहाँ पे एनुइटी हमने बात की थी कि 40% हमारा मिनिमम एनुइटी के अंदर इन्वेस्ट होता है, तो इसको आप बढ़ा भी सकते हैं, आप इसे 75 भी कर सकते हैं, कितना मर्जी कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे अभी मैं इसको मिनिमम ही रखना चाहूंगा। लेट से मैं इसको 40% रख देता हूं और एनुइटी का जो रेट ऑफ रिटर्न है मैं उसकी भी एक्सपेक्टेशन रीजनेबल रख रहा हूं, यहाँ पे 6% की मैं अपनी एक्सपेक्टेशन रख रहा हूं। तो देखिए यहाँ पे हमें पूरा मिल रहा है कि हमारी जो टोटल इन्वेस्टमेंट हुई वो हुई करीब 15.6 लाख की टोटल 26 सालों में। टोटल मेरा जो कॉर्पस बना वो बन गया करीब 74.5 लाख। मैं इसे लमसम मान लीजिए 75 लाख का मान लेता हूं और टोटल मेरा बेसिकली गेन हुआ करीब 59 लाख का। अब इसके अंदर ये पैसा डिवाइड कैसे हुआ, तो आउट ऑफ दिस 75 लाख इसमें से आप जो देख रहे हैं लमसम का पोर्शन आ रहा है करीब 45 लाख और बाकी का जो 30 लाख का अमाउंट है वो मेरा इन्वेस्ट हो रहा है एनुइटी की फॉर्म में। उस एनुइटी से जो मेरे को मंथली करीब करीब पेंशन मिलेगी वो करीब मिलेगी 14,900 की। अब ये डिपेंड करेगा कि हमारा कौन सा pension fund manager है, हर किसी के अलग रेट ऑफ रिटर्न भी हो सकते हैं। तो यहाँ पे इनफैक्ट मैं आपको एक और कैलकुलेटर दिखाना चाहूंगा और ये वाला कैलकुलेटर भी आपको NPS की वेबसाइट पे ही मिल जाता है, आप इसको गूगल सर्च भी कर सकते हैं, अदरवाइज ये आपको लिंक नीचे मिल भी जाएंगे डिस्क्रिप्शन में। तो यहाँ पे आप अपनी सारी की सारी डिटेल्स भर सकते हैं। For example private sector subscriber है और ये मैंने एज डाल दी, जेंडर मेल, और मान लीजिए ये मैरिड है तो उसके बाद हमने फीमेल जो इनकी स्पाउस हैं उनकी भी जेंडर डिटेल्स डाल दी और साथ में हमने उनकी डेट ऑफ बर्थ भी डाल दी। उसके बाद हमने यहाँ पे डाला कि हमारी टोटल इन्वेस्टमेंट एनुइटी के अंदर कितनी हो रही है, तो हमारी करीब करीब 30 लाख की हो रही थी, तो मैंने यहाँ पे ये 30 लाख का अमाउंट डाल दिया है। एनुइटी फ्रीक्वेंसी मैंने यहाँ पे देखिए अभी ईयरली मानी है कि अगर मेरे को हर साल पैसा चाहिए तो मुझे कितना पैसा मिलेगा। मैंने यहाँ पे एनुइटी सर्विस प्रोवाइडर सेलेक्ट कर लिया है आदित्य बिरला, आप जिसको भी चाहें वो सेलेक्ट कर सकते हैं, जो भी आपका pension fund manager है। उसके बाद यहाँ पे हम एंटर कैप्चा कर देंगे और सबमिट कर देंगे। तो देखिए ये सारी डिटेल्स मैंने ऑलरेडी भर दी थी। तो अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे दो तीन टर्म्स हमें समझने लायक हैं।
यहाँ पे देखिए एक होता है हमारा with return of purchase price, इसको थोड़ा सा ध्यान से समझ लीजिए। तो जितना भी पैसा मैंने ये 30 लाख रुपए डाला, अगर मान लीजिए मेरी डेथ हो जाती है तो ये जो 30 लाख रुपया है उस डेथ के टाइम पे मेरे स्पाउस को मिल जाएगा, राइट। प्लस हर साल मुझे वो एनुइटी का भी अमाउंट मिलता रहेगा उस सब्सक्राइब की डेथ तक, राइट। अगर मैं ये रिटर्न ऑफ परचेज प्राइस वाला ऑप्शन नहीं सेलेक्ट करता हूं तो ये वाला ऑप्शन हमारे लिए आ जाता है जहां पे ये मेरा जो एनुइटी का अमाउंट है ये हर साल बढ़ जाएगा, लेकिन सब्सक्राइबर के डेथ के बाद स्पाउस को यानी कि उसके नॉमिनी को कुछ अमाउंट नहीं मिलेगा। तो इसमें जो रिटर्न ऑफ परचेज प्राइस होता है उसके केस में हमारा जो एनुइटी का अमाउंट होता है वो ऑब्वियसली थोड़ा सा कम हो जाता है। लेकिन अगर हमें ये जो रिटर्न ऑफ परचेज प्राइस नहीं चाहिए तो हमारा ये एनुइटी का अमाउंट ज्यादा हो जाता है। तो इस केस में आप देख सकते हैं एनुइटी फॉर लाइफ के केस में two lakh seventeen thousand four forty हर साल मिलेगा। जॉइंट लाइफ एनुइटी की बात करें तो ये करीब टू लाख ट्वेंटी थाउजेंड की मिलती है। जॉइंट का क्या मतलब हुआ? जॉइंट का मतलब ये हो गया कि जो स्पाउस है उसको भी पैसा मिलता रहेगा एनुइटी की फॉर्म में, चाहे सब्सक्राइबर की डेथ हो जाए उसके बाद भी। फिर एक ऑप्शन यहाँ पे हमारे पास फैमिली इनकम का भी आता है कि अगर जो सब्सक्राइबर है उसकी भी डेथ हो जाती है, स्पाउस की भी डेथ हो जाती है, तो उसके बाद जो सब्सक्राइबर के मदर या फादर हैं अगर वो लिविंग है तो उनको भी पैसा मिल सकता है। लेकिन अगर जो उनके बच्चे हैं वो लीगल हेयर हैं और डेथ हो जाती है दोनों की ही, यानी कि स्पाउस की भी और सब्सक्राइबर की भी, उस केस में जो भी नॉमिनीज हैं उनको रिटर्न ऑफ परचेज प्राइस के केस में वो जो टोटल अमाउंट 30 लाख का है वो डेफिनेटली मिल जाएगा। तो ये सारे ऑप्शन हमारे पास होते हैं एनुइटी के। इसके अंदर इनफैक्ट मैं आपको एक मंथली ऑप्शन की भी कैलकुलेशन दिखा देता हूं। यहाँ पे हमने अगर मंथली सेलेक्ट कर लिया तो ये देखिए हमारा ये जो एनुइटी फॉर लाइफ है ये करीब 17,400 के आसपास हमें हर महीने मिल सकते हैं। अब ध्यान से देखिएगा ये जो हमारे रिटर्न्स हैं इन केसेस में सिर्फ 7% के आसपास आ रहे हैं ऑन एन एवरेज। तो ये डिपेंड करेगा कि आप कौन से pension fund manager को चूज कर रहे हैं और उस टाइम पे किस टाइप के रिटर्न्स यानी कि इंटरेस्ट रेट्स मार्केट में चल रहे हैं। तो ये फ्लक्चुएट कर सकते हैं हमारे 5 से 8% तक। लेकिन ओवरऑल जो हमने देखा कि हमें यहाँ पे ज्यादा रिटर्न्स नहीं मिल रहे हैं, तो ये जनरली एक इंश्योरेंस की तरह ही काम कर रहा है और इंश्योरेंस में भी हमें पता ही है 5 से 8% के ही ऑन एन एवरेज रिटर्न्स हमको देखने के लिए मिलते हैं। चलिए अब बात करते हैं कि आखिर हम NPS से विड्रॉ कैसे कर सकते हैं और एक्चुअली कर भी सकते हैं या नहीं। देखिए प्राइमरीली ये एक retirement product है तो मैक्सिमम पैसा जो आपका है वो रिटायरमेंट पे ही आपको मिलेगा। लेकिन after 3 years of your contributions आप up to 25% of total contribution withdraw कर सकते हैं। टोटल कंट्रीब्यूशन का क्या मतलब हुआ? मान लीजिए आपने टोटल करीब 1 लाख रुपए तक इन्वेस्ट करे हैं और हो सकता है वो धीरे-धीरे बढ़ के 3 लाख रुपए का अमाउंट भी हो गया हो, लेकिन जो आपका कंट्रीब्यूशन है वो करीब 1 लाख का ही हुआ है, तो आप 1 लाख का 25% यानी कि अप टू 25,000 रुपीज ही वहां से विड्रॉ कर पाएंगे। और ये विड्रॉ भी आप खाली इमरजेंसी केसेस के अंदर ही कर सकते हैं और ये सारी लिस्ट आपको मिल भी जाती है वेबसाइट पे। तो ये किस तरीके के केसेस हैं? जैसे मान लीजिए आपको कोई घर की कंस्ट्रक्शन करनी है, अपने बच्चों की शादी करनी है, अपने बच्चों की हायर एजुकेशन करनी है, कोई मेडिकल इलनेस हो गई है परिवार के अंदर, तो इस टाइप के डेडिकेटेड जो इमरजेंसी केसेस होते हैं उसी टाइम पे आप इस पैसे को विड्रॉ कर पाएंगे, जब हम पार्शियल विड्रॉल की बात कर रहे हैं। और ऑफ कोर्स इस पार्शियल विड्रॉल पे भी कोई टैक्स नहीं है। इसके साथ साथ जितना भी हमारा टोटल इन्वेस्टमेंट का टेन्योर है उसके अंदर मैक्सिमम तीन विड्रॉल्स ही अलाउड हैं और बिटवीन विड्रॉल्स कम से कम भी पांच साल का गैप भी होना चाहिए। और यह भी हमें ध्यान रहे कि जो ओवरऑल हमारा टोटल कंट्रीब्यूशन हुआ है हमारे फाइनल विड्रॉल तक, उसका मैक्सिमम हम 25% ही निकाल सकते हैं और उसके अंदर वो सारे पोर्शंस इंक्लूड हो जाएंगे जो हम पहले पैसा निकाल चुके हैं। चलिए अब बात कर लेते हैं टैक्सेशन की, जो बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट पोर्शन हो जाता है जब भी हम NPS की बात करते हैं, क्योंकि इसी वजह से ही बहुत सारे लोग NPS के अंदर इन्वेस्ट करते हैं। तो यहां पे हम पहले ओल्ड रेजीम की बात कर लेते हैं जिसके अंदर हमें ज्यादा tax benefits मिल जाते हैं। तो अगर हम ओल्ड रेजीम सेलेक्ट करते हैं तो वहां पे हमें क्या-क्या बेनिफिट हो सकते हैं। पहली बात तो हम समझ लें कि NPS हमारा ट्रिपल ई कैटेगरी के अंदर आ जाता है, यानी कि एग्जेम्प्ट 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 कैटेगरी। जैसे कि हमारा पीपीएफ है या फिर एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड है, वो भी हमारे ट्रिपल ई कैटेगरी के अंदर आते हैं। इसका मतलब जब भी हम पैसा इन्वेस्ट कर रहे हैं, यानी कि इन्वेस्टमेंट स्टेज पे भी कोई टैक्स नहीं लगता है। फिर जो एक्रूअल स्टेज होती है, यानी कि जब हमारा पैसा कंपाउंड हो रहा है, हर साल इंटरेस्ट मिल रहा है उस पर, या फिर जो भी हमारे रिटर्न्स बन रहे हैं उस पर भी कोई टैक्स नहीं लगता है। और फाइनली जब हम अपना पैसा निकालते हैं एट मैच्योरिटी स्टेज, उस टाइम पे भी एग्जेम्पशन होती है, उस टाइम पे भी कोई टैक्स नहीं लगता है। अब एम्प्लॉय कंट्रीब्यूशन होता है NPS के अंदर और साथ में एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन भी होता है। तो इनकम टैक्स में हमें अलग-अलग सेक्शंस के अंदर यहाँ पे डिडक्शंस देखने के लिए मिल जाती हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले हमारा section 80C, जिसकी ओवरऑल लिमिट 1.5 लैक्स है, उसके अंदर हमें NPS का भी एक ऑप्शन मिल जाता है जो हमारा section 80CCD(1 में कवर हो जाता है। तो यहाँ पे जो हमें टैक्स डिडक्शन मिल जाती है वो up to 10% of basic salary plus DA मिल जाती है। और यहाँ पे जो ओवरऑल लिमिट है वो हमारी जो टोटल 80C का सेक्शन है उसकी लिमिट आ जाती है 1.5 लैक्स की। अब हमें पता ही है कि हमारे पास 80C के अंदर तो बहुत सारे पोर्शंस आ जाते हैं, जैसे कि हमारा ईपीएफ है, पीपीएफ है, सुकन्या समृद्धि योजना है, हमारी स्मॉल सेविंग स्कीम्स है, हमारे म्यूचुअल फंड ईएलएसएस आ जाता है, फिर सारा साथ में हमारा होम लोन का प्रिंसिपल आ जाता है, फिर उसी के साथ साथ NPS का भी एक ऑप्शन आ जाता है। इन सारे ऑप्शंस का टोटल मिला के 1.5 लैक्स की हमारी लिमिट आ जाती है। लेकिन इसके साथ साथ 80C के अंदर एक और एडिशनल सेक्शन बनाया गया है NPS के लिए स्पेशली, जिसके अंदर हम 50,000 तक का एडिशनल अमाउंट डाल सकते हैं NPS में हर साल, और उस पर भी हमें टैक्स डिडक्शन मिल जाता है। इसके अलावा एक और सेक्शन है एक्चुअली section 80CCD(2, जिसमें हमारा जितना भी एम्प्लॉयर का कंट्रीब्यूशन है, बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशन में एम्प्लॉयर भी अपनी तरफ से एक कंट्रीब्यूशन दे देता है। आपका जो टोटल सीटीसी का स्ट्रक्चर बनता है वो इस हिसाब से बन जाता है, उसके अंदर भी हमें 10% of basic salary plus DA का एक एडिशनल टैक्स डिडक्शन मिल जाता है। और इसकी लिमिट एक्चुअली ज्यादा है, इसकी ओवरऑल लिमिट है 7.5 लैक्स, और ये 7.5 लैक्स हमारी जो ओवरऑल लिमिट है इसके अंदर हमारा जो ईपीएफ का पोर्शन होता है यानी कि एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड का पोर्शन होता है, ये कंबाइन होके हमारा 7.5 लैक्स की लिमिट बन जाती है हर साल की। तो ये तो हमने अभी तक ओल्ड रेजीम की बात कर ली। अब अगर हम न्यू रेजीम की बात करें तो वहां पे हमें खाली ये जो एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन वाला अमाउंट है यानी कि 80CCD(2 वाला, खाली यही ऑप्शन मिलता है, बाकी के सारे ऑप्शन हमें नहीं मिलते हैं न्यू रेजीम के अंदर। इसके साथ जो हमारा जो विड्रॉल के टाइम पे पैसा इकट्ठा होता है उस पे कैसे टैक्स लगता है, तो जो हमारा लमसम वाला पैसा है जो 60% हमें अप टू मिलता है पैसा, उस पे तो कोई टैक्स नहीं लगता है, यानी कि जो एज इट इज हम विड्रॉ कर रहे हैं उस पे कोई टैक्स नहीं लगेगा। लेकिन जो बाकी का हमारा पैसा इन्वेस्ट हुआ, तो जो एन्युटी के अंदर इन्वेस्ट हुआ तो उस इन्वेस्टमेंट पे तो कोई टैक्स नहीं लगता है, लेकिन जो हमें हर महीने पैसा आ रहा है वो हमारे इनकम के अंदर जुड़ जाता है, तो इनकम टैक्स स्लैब हमारा जो भी बनेगा उसके हिसाब से हमारा टैक्स उस पर जरूर लग जाएगा। अब यहाँ पे मैं आपको एक और अपडेट दे देता हूं। तो ये जो हमें लमसम पैसा मिलता था, जो हम 60% पैसे की बात कर रहे थे at the time of retirement, वो पैसा भी अब हम लमसम ना लेके उसको विड्रॉ कर सकते हैं मंथली, क्वार्टरली या फिर एनुअली। इसका नाम होता है सिस्टमैटिक लमसम विड्रॉल। तो जैसा हमारा म्यूचुअल फंड के अंदर एसडब्ल्यूपी चलता है, सिस्टमैटिक विड्रॉल प्लान, तो ये भी हमारा एक तरीके से उसी टाइप का प्लान है जहां पे हम हर महीने अपनी कोई ना कोई पेंशन बना सकते हैं। तो ये वाला पैसा भी अगर हम मंथली ले लें और साथ में एनुइटी का भी पैसा हम मंथली ले लें तो हमारी एक ठीक-ठाक पेंशन हो सकती है हर महीने। नाउ अब बात करते हैं हम चार्जेस की, कि जो भी हमारे ये पेंशन फंड मैनेजर्स हैं ये हमसे कितना पैसा ले रहे हैं, या फिर जो ओवरऑल national pension scheme के अंदर हमारा पैसा लगता है वो कितना लगता है। तो इसके अंदर जो मेजर चार्जेस हैं उसी की हम बात करते हैं, बाकी तो काफी छोटे-मोटे चार्जेस होते हैं। अकाउंट ओपनिंग चार्जेस हमारे करीब चार सौ रुपए तक लग जाते हैं। फिर पीओपी चार्जेस होते हैं जिसे हम कहते हैं पॉइंट्स ऑफ प्रेजेंस चार्जेस, तो ये हमारे लगते हैं करीब 0.5% ऑन कंट्रीब्यूशन। तो जितना भी पैसा हम कंट्रीब्यूट करते हैं हर साल या फिर हमने फर्स्ट टाइम में किया, उसका 0.5% हमारा पीओपी चार्जेस लग जाते हैं। और ये मिनिमम थर्टी रुपीज के लगते हैं और इस पे हायर लिमिट भी है, यानी कि ट्वेंटी फाइव थाउजेंड रुपीज की यहाँ पे हमारी हायर लिमिट आ जाती है। तो जितना भी आप टोटल कंट्रीब्यूशन अगर आपका बहुत ज्यादा भी हो जाता है तो आपका मैक्सिमम चार्ज ट्वेंटी फाइव थाउजेंड का ही यहाँ पे लगेगा। इसके अलावा हमारे आ जाते हैं फंड मैनेजमेंट चार्जेस, जो है हमारे 0.03% से लेके 0.09% एनुअली। तो ये अगर मैं कहूं म्यूचुअल फंड्स के कंपैरिजन में ये चार्जेस हमारे ज्यादा नहीं हैं, ये तो काफी कम चार्जेस हैं एक्चुअली। लेकिन दूसरी तरफ अगर हम म्यूचुअल फंड्स से कंपेयर करें NPS को, तो एक्चुअली NPS के अंदर कुछ ड्रॉबैक्स भी हैं। सबसे बड़ा यहाँ पे ड्रॉबैक आ जाता है कि यहाँ पे हमारी लिक्विडिटी कम है, हम अपने पैसे को जब चाहें तब नहीं निकाल सकते हैं। ऑफ कोर्स इसका पर्पज है retirement planning, तो उस हिसाब से तो ये प्रोडक्ट काफी अच्छा हो जाता है क्योंकि हम इस पैसे को नहीं निकाल सकते हैं, तो इस वजह से ये शायद कंपाउंड भी होता रहता है। लेकिन जिन लोगों को हाई लिक्विडिटी चाहिए कि उस पैसे को वो कभी भी निकाल सकें, तो उनके लिए डेफिनेटली म्यूचुअल फंड एक बेटर प्रोडक्ट हो जाता है।
साथ के साथ जो हमने पहले बात की कि हमारा 40% पैसा मिनिमम एनुइटी के अंदर चला जाता है, जहां पे हमारे रिटर्न्स एक्चुअली थोड़े कम मिलते हैं, तो वो भी इसका एक बड़ा ड्रॉबैक हो जाता है क्योंकि वहां पे हमारे रिटर्न्स बहुत अच्छे नहीं आ रहे हैं। लेकिन एट द सेम टाइम जो लोग अपनी मंथली पेंशन चाहते हैं उनके लिए NPS काफी अच्छा ऑप्शन हो सकता है। अब इस टॉपिक से रिलेटेड आपके जो भी सवाल हैं वो आप नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, हम उनको यूट्यूब शॉर्ट्स और इंस्टाग्राम रील्स में डेफिनेटली कवर करने की कोशिश करेंगे। इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिए अपने फ्रेंड्स और फैमिली मेंबर्स के साथ, I am sure उनको भी काफी वैल्यू ऐड मिलेगा। और इस चैनल को सब्सक्राइब करते वक्त बेल आइकन पे प्रेस करके ऑल पे जरूर क्लिक कर लीजिएगा, जिससे आपको लेटेस्ट फाइनेंस वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए।